न्यूजीलैंड की सीरीज में इंडियन क्रिकेट टीम के वाइस कैप्टन Rishabh Pant, इस खिलाड़ी ने पहले निराशाजनक परफॉर्मेंस किया टी ट्वेंटी क्रिकेट में और अब ओडीआई क्रिकेट में भी Rishabh Pant की फॉर्म कहीं छुट्टी पे चली गई है, जहां पर ओडीआई सीरीज में न्यूजीलैंड के सामने Rishabh Pant पूरी तरह से फ्लॉप होते हुए नजर आए हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो Rishabh Pant का व्हाइट बॉल क्रिकेट का करियर जल्द ही अंत की कागार पे भी आ सकता है। एक नजर डालेंगे इस वीडियो में किस तरह से रहा है Rishabh Pant का परफॉर्मेंस और किन खिलाड़ियों ने गवाया है अपना मौका जिसके चलते Rishabh Pant को प्लेइंग 11 में जगह मिली है। Cricket In India के चैनल पे हैं आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। अगर बीते तीन चार महीनों को उठाकर देख लिया जाए तो Rishabh Pant का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है। भला वो टी ट्वेंटी क्रिकेट हो, एशिया कप में परफॉर्मेंस हो, ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका सीरीज हो या पूरा का पूरा वर्ल्ड कप हो। यहां तक कि उसके बाद न्यूजीलैंड के सामने टी ट्वेंटी ओडीआई इन दोनों श्रृंखलाओं में Rishabh Pant बुरी तरह से फ्लॉप होते हुए हमें नजर आए हैं। टी ट्वेंटी का तो आप सब जानते ही हैं किस तरह से Rishabh Pant के साथ एक खराब दौर गुजर रहा है, जहां अभी तक छियासठ अंतरराष्ट्रीय मुकाबले खेल लिए हैं Rishabh Pant ने और सिर्फ दो अर्धशतक लगा पाए हैं Rishabh Pant. किसी भी तरह से इंप्रेस करने में फ्लॉप रहे हैं Rishabh Pant बीते पांच सालों में जब भी इन्हें टी ट्वेंटी क्रिकेट में मौका मिल रहा है। लेकिन वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट इस फॉर्मेट में Rishabh Pant के पास थोड़ी बहुत महारत थी, लेकिन उस अच्छी फॉर्म को भी Rishabh Pant ने अब कहीं गंवा दिया है। हालांकि सीरीज में आने से पहले Rishabh Pant ने अपना आखिरी ओडीआई मुकाबला खेला था इंग्लैंड के सामने, जहां Rishabh Pant ने बेहतरीन शतक लगाया था, लेकिन न्यूजीलैंड के सामने दो मुकाबलों में बल्लेबाजी आई Rishabh Pant की, दोनों मुकाबलों में पूरी तरह से फ्लॉप रहे हैं। कुल मिला के दोनों मुकाबलों में Rishabh Pant ने उनतालीस गेंदें खेली हैं, मात्र पच्चीस रन बनाए हैं। दूसरे ओडीआई मुकाबले में जहां पंत के पास सुनहरा मौका था भारतीय क्रिकेट टीम की लड़खड़ाती हुई पारी को संभालने का और खुद के लिए एक बेहतरीन फॉर्म अर्जित करने का, वहां Rishabh Pant ने पंद्रह गेंदें खेली, दस रन बनाए, उसमें कुछ बेहतरीन दो चौके भी थे। लेकिन उसके बाद हम क्या देखते हैं, Rishabh Pant पांच टाइम बॉलर डैरियल मिशेल की गेंद पर एक आसान सा कैच थमाकर वापस पवेलियन आ जाते हैं। अब Rishabh Pant को अगर प्लेइंग इलेवन में मौका मिला है तो उनकी जगह बाहर रखा गया है sanju samson को, और sanju samson वो नाम है जिसने सिर्फ एक मुकाबला खेला था। पहले मुकाबले के अंदर sanju samson ने बेहतरीन अठतीस गेंदों में छत्तीस रन बनाए थे। वहां से हमने क्या देखा, sanju samson आउट हुए थे ग्लेन फिलिप्स के एक बेहतरीन कैच के चलते। फिर उसके बाद उन्हें पूरे ही ओडीआई सीरीज से ड्रॉप कर दिया गया, जिसकी जगह Rishabh Pant को प्लेइंग इलेवन में मौका मिला, लेकिन पंत ने बिल्कुल भी इंप्रेस नहीं किया है। वहीं पंद्रह गेंदों में दस रनों की पारी खेलने के बाद जब Rishabh Pant निराश होकर वापस पवेलियन लौटते हैं तो एक विजुअल सामने आता है जहां Rishabh Pant एक स्ट्रेचर पर लेटे हुए थे, उनका सिर नीचे की ओर था और ये तस्वीर सोशल मीडिया पे बहुत तेजी से वायरल हो रही है। कई फैंस का ऐसा भी मानना है कि यहाँ Rishabh Pant अपनी परफॉर्मेंस से निराश थे, जबकि इस अगर फोटो को ध्यान से देखा जाए तो ये साफ होता है कि कोई वहां Rishabh Pant के नेक पर मसाज दे रहा था। शायद Rishabh Pant को वहां माइनर इंजरी हो। देखने योग्य बात होगी कि क्या Rishabh Pant को इसके बाद बांग्लादेश या श्रीलंका के दौरे में इतने मौके मिलते हैं, या फिर श्रीलंका की सीरीज से जो नए सिलेक्टर्स आएंगे वो क्या Rishabh Pant की जगह sanju samson या किसी और विकेट कीपर बल्लेबाज की ओर रुख करेंगे 2023 के वर्ल्ड कप में जाते हुए, क्योंकि व्हाइट बॉल क्रिकेट में भला टी ट्वेंटी हो या ओडीआई हो, Rishabh Pant की परफॉर्मेंस बद से बदतर होती जा रही है। क्या कुछ है आपका कहना, Rishabh Pant या sanju samson या किसी और खिलाड़ी को देना चाहिए टीम इंडिया को मौका? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए भारतीय क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट वो भी सबसे पहले।